हेलो बच्चों, पाठ चौदह, भोजन कहाँ कहाँ से के दूसरे भाग में आपका पुनः स्वागत है। पिछले वीडियो में हमने जाना था कि विभिन्न अवसरों पर हम साथ साथ मिलकर खाना खाते हैं। मध्यान्ह भोजन के ऊपर हमने चर्चा किया था। इसके साथ हमने आवासीय विद्यालयों में भोजन की व्यवस्था को देखा था। साथ ही हमने लंगर यानी गुरुद्वारे में साथ खाना पकाना और खाने को जाना था। इस वीडियो में हम जानेंगे कि हमारे घरों में जो भोजन की सामग्रियाँ आती है, वह खेतों से मंडी मंडी से बाज़ार और बाज़ार से फिर हमारे घरों तक कैसे पहुँचती है। साथ ही हम कुछ जंतुओं के बारे में जानेंगे जो कि शाकाहारी है, मांसाहारी है और सर्वाहारी है। तो चलिए हम शुरू करते हैं खिलोधर के जन्मदिन से। ये है खिलोधर, ये काफ़ी खुश है। पता है बच्चों क्यों खुश है? क्योंकि कल इसका जन्म दिवस है। सुबह चार बजे से ही भोजन बनना शुरू हो जाएगा। इसके घर पे इसके रिश्तेदार आने वाले हैं, इसके दोस्त आने वाले हैं। सभी मिलकर खिलोधर का जन्मदिन मनाएँगे। कुछ विशेष भोजन बनेंगे, अनेक प्रकार की सब्ज़ियाँ बनेंगी। ये है खिलोधर के पिताजी, जो इसके जन्म दिवस की तैयारी में जुट गए हैं। शाम को यह अपनी बाड़ी से कुछ सब्ज़ियाँ लेकर आते हैं, जैसे कांदा, आलू, गोभी, मटर, धनिया, मिर्च इत्यादि। इन्हें बाज़ार भी जाकर कुछ सामान लाने हैं, जैसे तेल, चीनी, गुड़, नमक इत्यादि। खिलोधर इन सारी सामग्रियों को देखता है और सोचता है कि ये सारी सामग्रियाँ कहाँ से आती है। जब ये सो जाता है तो रात में इसको सपनों में भी ये सारी सामग्रियाँ दिखती हैं और कैसे दिख रही हैं? आपस में बात करती हुई नज़र आती है। तो चलिए हम सिलोधर के सपने को जानते हैं और देखते हैं ये सारी सामग्रियाँ क्या बातें कर रही हैं। सबसे पहले आम आई और उसने कहा कि मुझे तो बच्चे पकने से पहले ही पत्थर मारते हैं। इसके बाद आती है फल और सब्ज़ियाँ और वे कहते हैं कि बस तुम्हें पत्थर मारते हैं, मुझे तो चाकू से काट कर खाते हैं। इसके बाद आती है दाल और ये कहती हैं कि तुम्हें तो सिर्फ़ पत्थर मारते हैं और सब्ज़ियाँ और फल तुम्हें तो सिर्फ़ चाकू से काटा जाता है, लेकिन मुझे गर्म पानी में उबाल दिया जाता है। फिर आते हैं सरसों और ये कहती है, बस इतना ही, मुझे तो लोग मिल में ले जाकर पेर कर तेल निकालते हैं। तो बच्चों, ये है सरसों और इससे हमारा हमारे घर में जो सरसों का तेल होता है, जिससे सब्ज़ियाँ बनती हैं और हम शरीर में भी लगाते हैं तो ये सरसों से ही बनता है। ये सभी बातें वहाँ बैठा आलू भी सुन रहा था। तो आलू ने कहा कि बस इतना ही, मुझे तो एक पल के लिए लगा कि मेरा तो अपहरण हो गया। अपहरण की बातें सुनते ही सभी सब्ज़ियाँ और सामग्रियाँ हंसने लगे। तो आलू ने कहा हाँ मुझे तो लगा मेरा अपहरण हो गया। एक बार क्या हुआ था, खिलोधर के पिताजी बाज़ार से मुझे इस झोले में डालकर लाने लगे। तो इस झोले में जैसे मुझे डाला ना तो मुझे लगा कि मेरा अपहरण हो गया। तो पता है बच्चों, मिर्ची ने क्या जवाब दिया? मिर्ची ने आलू से कहा, अपहरण तो नहीं, लेकिन तुम झूला ज़रूर झूल रहे होगे। फिर आलू ने कहा कि हाँ झूला झूलना तो मुझे बहुत अच्छा लगा। इसके बाद खिलोधर के पिता वहाँ से मुझे लाते हैं और लाने के बाद खेतों में मुझे बो देते हैं। ज़मीन के अंदर मुझे बहुत डर लग रहा था, लेकिन वहाँ मुझे नमी और गर्माहट दोनों महसूस हुई, जिसकी वजह से मेरे में अंकुर होने लगा और मैं अंकुरित होकर ज़मीन से ऊपर उठने लगा। ताजी हवा में सांस मिली और सूर्य की प्रकाश से मैंने अपना भोजन बनाया और फिर मेरे खेत पूरे खेत में आलू लहलहा उठे। कुछ दिनों बाद मुझे खेत से निकाल लिया गया, यानी आलू को निकाल लिया गया, उन्हें बोरे में भर दिया गया, बड़े बड़े बोरों में उन्हें भरा गया, फिर उन्हें टेंपो में लाद कर बड़ी सी मंडी में पहुँचा दिया गया। बड़ी सी मंडी से फिर कुछ लोग वहाँ से उन्हें छोटे छोटे बाजारों तक पहुँचा दिए और बाजारों से फिर घरों तक। तो इतना सुनते ही, इतना ये सारे बातें कहाँ हो रही थी? सारे सब्ज़ियाँ में। तो खिलोधर तो सो रहा था। तो खिलोधर की दादी आती है और कहती है, खिलोधर खिलोधर उठ जाओ, सुबह हो गई है। खिलोधर भी उठ जाता है और फिर तैयार हो जाता है।
तो बच्चों, ये थी जानकारी आलू एवं अन्य खाद्य सामग्रियों के खेतों से मंडी, मंडी से बाजार और बाजार से घर तक की पूरी यात्रा। आइए अब पाठ में आगे बढ़ें। भोजन अपना अपना। आज छठ का अंतिम दिन है। छठ घाट से वापस आते ही सबसे पहले खिलोधर ईख की ओर बढ़ा। ईख के दो टुकड़ों को उठाया, एक अपने लिए तथा एक दादी जी को देने लगा। दादी जी ने कहा, नहीं नहीं, मैं केतारी नहीं खा सकूँगी, मेरे दांत अब कमजोर हो गए हैं। तभी माँ उनके लिए संतरा और केले लेकर आई। खिलोधर ईख चूसते हुए सोचने लगा कि दादी की दांत कमजोर क्यों हो गई है। बच्चों, आपने पिछली कक्षा में पढ़ा था कि उम्र के अनुसार हमारा भोजन अलग-अलग होता है। एक शिशु दूध पर निर्भर रहता है, उसके दांत नहीं होते। बूढ़े व्यक्ति के दांत कमजोर हो जाते हैं और उन्हें कठोर चीज़ें खाने में परेशानी होती है।
हमें भोजन पेड़ पौधे एवं जंतुओं से प्राप्त होता है। कुछ लोग भोजन में हरी साग सब्जियां, दूध, पनीर खाना पसंद करते हैं। ये शाकाहारी लोग होते हैं। वहीं कुछ लोग अपने आहार में चिकन, मीट, अंडा पसंद करते हैं। वे मांसाहारी लोग होते हैं। इसी प्रकार हम अपने आसपास, अपने परिवेश में कुछ जानवरों को देखते हैं। इनके भोजन करने के आधार पर इन्हें शाकाहारी, मांसाहारी एवं सर्वाहारी जंतुओं में वर्गीकृत किया जा सकता है। शाकाहारी जंतु वैसे जंतु जो भोजन के लिए पेड़ पौधों पर आश्रित होते हैं, जैसे गाय, घोड़ा, बकरी इत्यादि। मांसाहारी वैसे जीव जंतु जो अपने भोजन के लिए अन्य जंतुओं के मांस पर निर्भर होते हैं, जैसे शेर, बाघ, चीता इत्यादि। सर्वाहारी वैसे जंतु जो अपने भोजन पेड़ पौधों एवं जंतुओं दोनों से प्राप्त करते हैं, सर्वाहारी जंतुएं कहलाती हैं, जैसे भालू, कुत्ता इत्यादि। शाकाहारी, मांसाहारी एवं सर्वाहारी जंतुओं को उनके दांत एवं खूर से पहचाना जा सकता है। तो हमने सीखा भोजन की सामग्रियां हमारे घरों में बाजार एवं खेत से आती है। हमारे खेतों में पैदा होने वाली चीज़ें किसी मंडी से बाजार तथा पुनः बाजार से घरों तक पहुंचती है। शाकाहारी, मांसाहारी तथा सर्वाहारी पशुओं के भोजन अलग-अलग होते हैं तथा उनके दांत और पंजे भी अलग-अलग होते हैं। तो बच्चों, ये थे सारी बातें हमारे पाठ चौदह भोजन कहाँ कहाँ से। आशा करती हूँ कि आप इस पाठ को खुद से पढ़ेंगे, एक बार रीडिंग जरूर करेंगे ताकि आपकी समझ और अच्छी तरह से विकसित हो पाए। धन्यवाद।